जय हिंद दोस्तों, आज हम नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं हमारा सिविक्स का, क्योंकि कई सारे विद्यार्थियों को सिविक्स सब्जेक्ट में दिक्कत होती है, तो आज हम उसका कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। और आज से इस सब्जेक्ट के हम रेगुलर क्लासेस देखने वाले हैं, जिसमें हम संविधान के अलग-अलग मुख्य विषयों की चर्चा करेंगे। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं प्रमुख रूप से पहला चैप्टर है ये, तो संविधान आखिर होता क्या है ये आप सभी को पहले पता होना चाहिए। तो संविधान शब्द आप लोगों ने सुना तो कई बार है, इंग्लिश में इसे कहते हैं Constitution. तो इसका मीनिंग क्या होता है, तो आप लोगों ने नॉर्मली सुना होगा कि किसी भी देश को चलाने के लिए बनाए गए नीति नियम और व्यवस्थाओं का एक व्यवस्थित संग्रह जो होता है उसे हम कहते हैं संविधान। किसी भी देश को चलाने के लिए बनाए गए नीति नियमों का व्यवस्थित संग्रह ही क्या कहलाता है, संविधान। तो आखिर भारत का संविधान किस प्रकार से बना है उसकी हम सबसे पहले चर्चा करेंगे। तो भारतीय संविधान निर्माण के लिए सबसे पहले बात रखने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था एम एन रॉय। तो रॉय साहब ने भारतीय संविधान के लिए सबसे पहले बात कब रखी, वर्ष 1934 में। वर्ष 1934 में उन्होंने कहा कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए एक अलग से संविधान सभा होनी चाहिए, जिस पर बाद में भारतीय राष्ट्रीय महासभा, मतलब जिसे हम कहते हैं Indian National Congress, Indian National Congress ने भी सहमति जताई कि भारत के संविधान के लिए एक स्वतंत्र संविधान सभा होनी चाहिए, जिसका चयन वयस्क मताधिकार के अनुसार हो और उस पर अंग्रेजों का कोई भी प्रभुत्व ना हो। इस प्रकार की संविधान सभा होनी चाहिए, जिसे आगे चल कर के स्वीकृत भी कर लिया गया। परंतु जैसा हम जानते हैं कि इसी वर्षों के दरमियान द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया और 1942 के समय पर cripps mission जब आया तब उसकी मांगों को खास रूप से मुस्लिम लीग के द्वारा अस्वीकृत कर दिया गया, क्योंकि मुस्लिम लीग यहाँ पर मांग करने लगी थी कि भारत जो है उसे दो भागों में विभक्त कर दिया जाए और दो स्वायत्त राष्ट्र जो बनेंगे उनके लिए दो अलग-अलग संविधान सभाओं का आयोजन कर दिया जाए और अलग-अलग राष्ट्रों की अलग-अलग संविधान सभा कार्य करे। इस तरीके की मांग उनकी थी। लेकिन अंग्रेजों के द्वारा एक तीन सदस्यीय कैबिनेट का आयोजन किया गया। ये तीन सदस्यीय कैबिनेट क्या है, तो एक प्रकार की व्यवस्था है जो अंग्रेजों ने की थी भारतीय आज़ादी से जुड़े हुए प्रश्नों का निराकरण करने के लिए। तो इन प्रश्नों का निराकरण करने के लिए मूल रूप से क्या बनाया अंग्रेजों ने? तीन सदस्यीय कैबिनेट। इन तीन सदस्यीय कैबिनेट में कैबिनेट को भारत में कब लाया गया भाई? 24 मार्च 1946 को। 24 मार्च 1946 को। इन्होंने अलग अलग राष्ट्र के लिए दो संविधान सभाओं की मांग को तो ठुकरा दिया, लेकिन ऐसी योजना इन्होंने प्रस्तुत की जिससे मुस्लिम लीग लगभग लगभग संतुष्ट हो गई थी। मतलब कि ये जो तीन सदस्यीय कैबिनेट है उसने इस तरीके की योजना प्रस्तुत की जिससे मुस्लिम लीग जो थी उसकी भी मांगे कुछ हद तक संतुष्ट हो गई थी। हालांकि उन्होंने दो स्वायत्त संविधान सभाओं की मांग को स्वीकार किया नहीं था। ये यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है। अभी इसका नाम तीन सदस्यीय कैबिनेट क्यों है? तो इसका कारण ये है कि इसमें तीन सदस्य थे, लॉरेंस, स्टेफर्ड और तीसरे का नाम था A V Alexander. A V Alexander. तीन सदस्य होने की वजह से इसे तीन सदस्यीय कैबिनेट का नाम दिया जाता है। अब ये जो तीन सदस्यीय कैबिनेट 24 मार्च 1946 को भारत में आया था, इन्होंने अपनी योजना प्रस्तुत की मई महीने में। मई महीने में इन्होंने अपनी योजना प्रस्तुत की कि भाई किस तरीके से भारत की जो समस्या है, जो संविधान का निर्माण है, वो आखिर किस प्रकार से किया जाएगा। तो उन्होंने निश्चय किया कि भारत के संविधान निर्माण के लिए एक विशिष्ट सभा बनाई जाएगी। इस सभा को हम नाम देंगे संविधान सभा। इस सभा को क्या नाम दिया जाएगा? संविधान सभा, Constituent Assembly. क्या नाम दिया जाएगा भाई? Constitution Assembly. ये जो संविधान सभा रहेगी इसकी सदस्य संख्या निर्धारित की गई तीन सौ उन्यासी। कुल तीन सौ उन्यासी सदस्य रहेंगे इस संविधान सभा में, इस तरीके का निर्णय हुआ। अभी तीन सौ नवासी जो सदस्य हम देख रहे हैं यहाँ पर, ये तीन सौ नवासी सदस्य आखिर किस प्रकार से हैं? तो इसमें ध्यान देने योग्य वस्तु ये है कि दो सौ छियानवे जो सदस्य थे ये भारत, ब्रिटिश भारत जिसे कहा जाता है उसके, और शेष बचे हुए जो तिरानवे सदस्य थे ये देसी रियासतों में से सिलेक्ट किए जाएंगे। बराबर, तिरानवे सदस्य जो थे वो कहाँ से सिलेक्ट किए जाएंगे, कहाँ से चुने जाएंगे भाई? देसी रियासतों में से। और शेष बचे हुए दो सौ छियानवे जो हैं वो कहाँ से चुने जाएंगे? तो इनका चयन किया जाएगा भारत के भारत के तमाम क्षेत्रफल में से, जो कि उस समय पर british india के अंतर्गत आता था भाई, ठीक है। तो दो सौ छियानवे यहाँ से आ गए और तिरानवे इस तरीके से, तो टोटल कितने हो जाते हैं भाई अपने? तीन सौ नवासी सदस्य हो जाते हैं संविधान सभा के। अब यहाँ पर भी अलग अलग व्यवस्थाएं हैं भाई। मूल रूप से समुदाय के आधार पर उन्होंने ये व्यवस्थाएं की थी। खास तौर पर ये जो दो सौ छियानवे सदस्य संख्या दिख रही है इसमें, ठीक है, इसमें कुछ जो सीटें थीं वो मुस्लिम समुदाय को दी गई और कुछ सीटें जो थी वो सिखों के लिए रखा गया और शेष सभी जो थी वो सामान्य वर्ग के लिए खोल दी गई थी, ठीक है। इनका चयन कैसे किया जाना था, तो ये जो दो सौ छियानवे सीटें दी दिख रही हैं आपको, इनका चयन प्रांतीय असेंबली के सदस्यों के द्वारा ही किया गया, प्रांतीय असेंबली के सदस्यों के द्वारा। जबकि जो तिरानवे देसी रियासत वाले सदस्य थे, इनका चयन करने की जो सत्ता थी उस देसी रियासत का जो भी प्रमुख होगा, अर्थात कि देसी रियासत का प्रमुख कौन होता है, राज परिवार, तो वो जो है अपने सदस्यों का चुनाव करके वहाँ पर अपने सदस्य को भेज सकते थे, ऐसी सत्ता इन्हें दी गई थी। अब आगे चल कर के हुआ क्या कि देसी रियासतों ने इस संविधान सभा में हिस्सा लेना योग्य नहीं समझा, इसीलिए तिरानवे सीटों में से तो फिलहाल कोई सदस्य आया नहीं। लेकिन ये जो दो सौ छियानवे दिखाई दे रहा है, इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी जो है, मतलब कि भारतीय राष्ट्रीय महासभा, इसके 208 सदस्यों का चुनाव हुआ। दो सौ छियानवे में से 208 किसके हैं? कांग्रेस के। बचे हुए तिहत्तर सीटें जो थी वो मुस्लिम लीग के पास गई। तिहत्तर सीटें किसके पास गई भाई? मुस्लिम लीग के पास। और शेष बची हुई जो पंद्रह सीटें हैं, ये पंद्रह सदस्य कहाँ से चुने गए? तो इन पंद्रह सदस्यों में कुछ ऐसे थे जो स्वतंत्र रूप से चुने गए थे और कुछ ऐसे थे जो अन्य अलग अलग पार्टियों से संबंध रखते थे। तो कुल मिलाकर के इनकी संख्या कितनी हो जाती है? दो सौ छियानवे। लेकिन हमने कहा कि देसी रियासतों ने शुरुआती चरण में इस संविधान सभा का हिस्सा होना सही नहीं समझा। मतलब कि हम ऐसा कह सकते हैं कि संविधान सभा जो है वो आंशिक रूप से ऐसी थी जो जनता के द्वारा चुनी गई है और आंशिक रूप से उसमें कुछ सदस्य मनोनीत किए गए थे, ऐसा हम यहाँ पर जान सकते हैं, ठीक है। संपूर्ण रूप से वयस्क मताधिकार के अनुसार तो नहीं चुना गया है, लेकिन फिर भी भारत के अलग अलग जगहों के जो भी प्रमुख नेता थे वे लगभग लगभग इसमें शामिल हो गए, क्योंकि उस समय पर भारत की दो बड़ी हस्तियां ही सिर्फ संविधान सभा में शामिल नहीं हुई थी, जिसमें पहले हैं महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जो थे, महात्मा गांधी इस संविधान सभा में शामिल नहीं हुए थे। और दूसरे जो है मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो भी इसमें शामिल हुए नहीं थे। तो इस तरीके से ये चीज़ें अपने को जानना और समझना है, ठीक है। महात्मा गांधी भी शामिल नहीं हुए और मोहम्मद अली जिन्ना भी इसमें शामिल नहीं हुए। उसके अलावा उस समय के भारत की जितने भी बड़ी बड़ी हस्तियां और बड़े बड़े राजनेता थे वे तमाम उसमें शामिल हो गए थे, जिसमें आप बात चाहे किसी की भी कर सकते हैं। उसमें कई प्रमुख नेता भी थे और कई वरिष्ठ स्त्री नेता भी उसमें शामिल हुई थी, जिनमें प्रमुख रूप से सरोजिनी नायडू और विजय लक्ष्मी पंडित जैसी नेताओं का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है।
आगे चलते हैं हम। अब संविधान सभा तो बनकर के तैयार हो गई, आखिर इसका कार्यकाल कैसे, कामकाज कैसे शुरू होगा? तो हम देखते हैं कि ये जो संविधान सभा बनकर के तैयार हुई थी, इसने अपनी पहली बैठक का आयोजन किया 9 दिसंबर 1946 को। मतलब कि हम ऐसा कह सकते हैं कि संविधान के निर्माण की शुरुआत जो है, संविधान के निर्माण की शुरुआत कहाँ से हो रही है अभी? तो 9 दिसंबर 1946 से। 9 दिसंबर ही वह तारीख थी जब संविधान के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई और इसी तारीख को संविधान सभा ने अपना एक अस्थायी अध्यक्ष चुना। संविधान सभा ने अपना एक अस्थायी अध्यक्ष चुना और अस्थायी अध्यक्ष जो है वह चुना गया सच्चिदानंद सिन्हा जी को। सच्चिदानंद सिन्हा जी को इसका प्रमुख अध्यक्ष जो है चुना गया। लेकिन हमने कहा कि ये कैसे चुने गए थे? अस्थायी रूप से। अगली मीटिंग जब हुई वो थी 11 दिसंबर 1946 को। तो 11 दिसंबर 1946 को स्थायी अध्यक्ष के तौर पर चुन लिया गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। इसीलिए आप लोगों ने प्रमुख रूप से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का ही नाम यहाँ पर सुना हुआ होगा, ठीक है। सच्चिदानंद सिन्हा जी को चुना गया था, लेकिन कैसे चुना गया था? अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर। बाद में 11 दिसंबर 1946 को स्थायी अध्यक्ष कौन बन गए? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और संविधान सभा के सलाहकार चुने गए। कौन चुने गए भी सलाहकार? जानते हैं आप सभी? सलाहकार थे B N Rao. B N Rao जो थे वो इसके सलाहकार जो है बने। और प्रमुख रूप से अध्यक्ष कौन बने? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और अगली जो बैठक हुई 13 दिसंबर की, उस 13 दिसंबर को पंडित jawaharlal nehru ने एक प्रमुख घोषणा की, जिसे संविधान के प्रमुख प्रस्तावित उद्देश्य के तौर पर हम जान सकते हैं। उसमें उन्होंने भारत की जो भारत का जो संविधान है वो किस तरह का होगा, उसमें क्या प्रमुख लक्षण होंगे, अल्पसंख्यकों के लिए क्या व्यवस्थाएं होंगी और किस प्रकार की व्यवस्थाएं उसमें देखने को मिलेंगी, उसकी एक झलक उनके उस भाषण में देखने को मिली। संविधान सभा ने अपना कार्यकाल करना शुरू किया, लेकिन यहीं आगे चल कर के अंग्रेजों के द्वारा एक नया कानून लाया गया। जैसा आप जानते हैं कि ये संविधान निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो रही थी, उसी दरमियान भारत को आज़ाद भी किया गया। तो अंग्रेज एक कानून लाए, हिंद स्वतंत्रता धारा। तो उस हिंद स्वतंत्रता धारा ने काफ़ी कुछ यहाँ पर बदल दिया। उससे पहले आपको एक चीज़ ऐसे ध्यान रखनी है, हिंद स्वतंत्रता धारा से पहले एक चीज़ ऐसे आपको याद रखनी है वो क्या है? तो 11 हमने कहा 9 दिसंबर 1946 को यहाँ पर शुरुआत हुई थी किसकी? संविधान के निर्माण की। लेकिन इसी तारीख को मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का त्याग कर दिया, मतलब कि उसने संविधान सभा की बैठकों में हिस्सा नहीं लिया। इसका अर्थ ये होता है कि ये सदस्य अभी आने वाले नहीं थे, इसलिए ये जो पहली बैठक हुई उसमें सिर्फ 211 सदस्य ही जो है मौजूद रहे। तीन सौ नवासी में से मात्र और मात्र कितने? 211 सदस्य ही वहाँ पर उपस्थित रहे। तीन सौ नवासी में से 211 ही वहाँ पर उपस्थित रहे, जिसका कारण क्या रहा? क्योंकि मुस्लिम लीग ने इस पूरे कामकाज को क्या कर दिया भाई? अस्वीकृत कर दिया। उन्होंने अपनी मांग पर जोर दे दिया कि भाई हमें अलग स्वायत्त राष्ट्र ही चाहिए, जो होगा पाकिस्तान। ठीक है, आगे चलते हैं हम। तो आगे चल करके हमने कहा कि भाई हिंद स्वतंत्रता धारा, अंग्रेजों ने एक कानून ला दिया, हिंद स्वतंत्रता धारा। इस कानून के अंतर्गत क्या था? तो इसमें माउंटबेटन योजना आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो माउंटबेटन योजना क्या थी? भारत को दो हिस्सों में विभक्त कर दिया जाएगा, कुछ हिस्से जो होंगे वो भारत में रहेंगे और कुछ हिस्से कहाँ चले जाएंगे? पाकिस्तान में। तो इसका असर संविधान सभा पर भी देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पर कुल सदस्य संख्या कितनी थी? तीन सौ नवासी। यह कानून आते ही वो सदस्य संख्या सीधे पहुंच गई दो सौ निन्यानवे। तीन सौ नवासी से आज़ादी के वक्त में कितने पहुंच गए? दो सौ निन्यानवे, दो सौ निन्यानवे, जिनमें से जो सीटें आप लोगों ने देखा कि भाई दो सौ छियानवे सीटें पहले किसकी हुआ करती थी? भारत के जो प्रांत हैं उनकी, मतलब कि british india के हिस्सों की। ठीक है, कितनी सीटें थी? दो सौ छियानवे, जो अब दो सौ छियानवे नहीं बची, दो सौ छियानवे के बदले वो कितनी रह गई? मात्र दो सौ उनतीस, मात्र और मात्र दो सौ उनतीस रह गई। और जो तिरानवे सीटें दी गई थी देसी रियासतों को, उन देसी रियासतों की तिरानवे सीटों में से अब सिर्फ कितनी सीटें बच गई? सिर्फ सत्तर सीटें ही उनकी बची। तिरानवे में से मात्र सत्तर सीटें ही उनकी बची। इस तरीके से सदस्य संख्या सिर्फ कितनी पर सीमित हो गई? दो सौ निन्यानवे पर। लेकिन एक अच्छी बात यहाँ पर यह रही कि शुरुआती चरण में देसी रियासतों ने इसमें हिस्सा नहीं लिया था, शुरुआती चरण में देसी रियासतों ने इसमें हिस्सा लिया नहीं था, लेकिन अब धीरे धीरे देसी रियासत के जो सदस्य थे वे इसमें शामिल हो रहे थे। साथ साथ में अब अब तो मुस्लिम लीग की मांग पूरी हो गई, उनको एक अलग राष्ट्र मिल गया, तो जो हिस्से अब भारत में हैं और वहाँ से मुस्लिम लीग के जो सदस्य चुने गए थे उन्होंने भी इस बैठक में हिस्सा लेना अब शुरू कर दिया। मतलब कि यहाँ पर जो सदस्य संख्या दिख रही है वे सीटें अब लगभग लगभग भर चुकी थी और उन पर सदस्य भी मनोनीत हो चुके थे अपने कामकाज के लिए। अब ये संविधान सभा का कार्य और आगे बढ़ा। जब आगे बढ़ा तो संविधान सभा ने अलग अलग समितियों की रचना की।
अलग अलग समितियों की रचना की। उन समितियों में क्या है, तो अपने ने सुना होगा कि उन समिति में आठ ऐसी समिति थी जो बड़ी समिति के तौर पर जानी जाती हैं और तकरीबन पंद्रह ऐसी समिति थी जिन्हें छोटी समिति के रूप में जाना जा सकता है। आठ कैसी भाई? बड़ी समितियां या फिर इन्हें प्रमुख कह सकते हैं हम, ठीक है। आठ प्रमुख और शेष पंद्रह जो है उन्हें छोटी समिति के तौर पर जाना जा सकता है। छोटी समिति कितनी भाई? पंद्रह। और प्रमुख कितनी? आठ। आठ बड़ी समितियां जो है बनाई गई थी और पंद्रह छोटी। लेकिन इन तमाम समितियों में सबसे जो इम्पोर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण समिति कही जाती है वो है संविधान की प्रारूप समिति। संविधान की प्रारूप समिति, संविधान की प्रारूप समिति, drafting committee of constitution, drafting committee of constitution मतलब कि प्रारूप समिति जो है संविधान की वह, ठीक है। तो प्रारूप समिति जो है इसमें कुल सात सदस्य रखे गए थे। प्रारूप समिति में कितने सदस्य रखे गए थे? कुल सात सदस्यों का इसमें चुनाव किया गया था। लेकिन इन सात सदस्यों में भी इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इन सात सदस्यों में से अध्यक्ष चुना गया था डॉक्टर भीमराव आंबेडकर को। डॉक्टर भीमराव आंबेडकर को, डॉक्टर भीमराव आंबेडकर को ड्राफ्टिंग कमेटी मतलब कि प्रारूप समिति का मुख्य अध्यक्ष चुना गया। और हमने जैसा बताया कि तमाम ये जो समितियां दिखाई दे रही हैं उन समितियों में सबसे प्रमुख समिति कौन सी है? प्रारूप समिति, क्योंकि उन्हें संविधान का प्रारूप तैयार करना है इन बाकी तमाम समितियों के बताए अनुसार। और उन्हें इस बात का भी ध्यान रखना है कि तमाम जो पहलू है वो सटीक होने चाहिए और संवैधानिक तौर पर एक राष्ट्र के लिए वे सही रहने चाहिए। इसीलिए डॉक्टर भीमराव आंबेडकर और उनकी समिति का उत्तरदायित्व तो यहाँ पर बढ़ जाता है, ठीक है। तो संविधान के निर्माण की प्रक्रिया इसी प्रकार से चल रही थी। अलग अलग समितियाँ हुई, अलग अलग बैठकें हुई। कुल मिलाकर के हम ऐसा कह सकते हैं कि लगभग लगभग 11 सत्र का आयोजन हुआ। 11 जितने सत्र आयोजित किए गए अलग अलग समय पर। 11 जितने सत्र, पहला सत्र आयोजित कब हुआ आपको दिख ही रहा है 9 दिसंबर 1946 को, और लास्ट बैठक इसकी होगी कब? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। लेकिन उससे पहले आप समझिए कि 11 सत्र के दरमियान हुआ क्या, तो डॉक्टर भीमराव आंबेडकर को काम दिया गया था प्रारूप समिति बनाने का। तो इन्होंने सबसे पहले संविधान का जो प्रारूप बनाया उन्होंने फरवरी 1948 में सभी के सामने रखा और जनता से और सभी नेताओं से आग्रह किया कि जो कोई भी व्यक्ति इसमें कुछ संशोधन चाहता हो, कुछ कमियां जिसे नज़र आ रही हो, वो बता सकता है और बताए अनुसार, योग्यताओं के अनुसार उसमें बदलाव यदि संभव होंगे तो अवश्य ही किए जाएंगे। तो आठ महीने का समय दिया गया। प्रस्तुत कब किया गया था? फरवरी 1948 में। आठ महीने का जो है इसे टाइम दिया गया, आठ माह का समय दिया गया और निर्णय किया गया कि भाई जो भी सुझाव दिए जाएंगे उस पर अवश्य ही विचार विमर्श होगा। तो अगला जो प्रारूप था, दूसरा प्रारूप जो था, वो अक्टूबर 1948 में उन्होंने प्रस्तुत किया। दूसरा प्रारूप उन्होंने कब प्रस्तुत किया? अक्टूबर 1948 में। मतलब कि इन्हें संविधान का प्रारूप तैयार करने में छः महीने से भी कम वक्त लगा, छः महीने से भी कम वक्त लगा, जो कि काफ़ी प्रमुख बात के तौर पर जाना जा सकता है। ठीक है, अभी इसी प्रकार से संविधान का निर्माण की कामकाज जो है, प्रक्रिया जो है वो आगे चल रही थी और पहली बार संविधान जो था वो सभा के द्वारा प्रस्तुत किया गया। वहाँ पर उन्होंने पढ़ करके संविधान को लोगों को जो है समझाया सभा में और उस पर चर्चा विचारणाएं चली। तीन प्रमुख वाचन हुए, प्रथम वाचन, द्वितीय वाचन और तृतीय वाचन। और द्वितीय वाचन में प्रमुख तौर पर संविधान में जितनी भी चीज़ें थीं उनका ब्यौरेवार चर्चा किया गया, एक एक पहलू की विस्तृत चर्चा हुई, इसीलिए सबसे अधिक समय भी दूसरी प्रक्रिया में ही लगा। यूँ समझ लीजिए कि ज़्यादातर समय जो था, लगभग लगभग ग्यारह महीने का समय जो था वो दूसरी प्रक्रिया में ही लगा, क्योंकि ढाई हज़ार जितने जो संशोधन की गुजारिश, जो अपीलें थीं उस पर वहाँ पर चर्चा विचारणा किया गया, तकरीबन ढाई हज़ार। हालांकि जो अपीलें वगैरह आई थी, जो सुझाव आए थे, उनकी संख्या तो साढ़े सात हज़ार से भी अधिक थी, लेकिन चर्चा विचारणा किया गया लगभग चौबीस सौ तिहत्तर पर। चर्चा विचारणा कितने पर हुई? लगभग चौबीस सौ तिहत्तर चीज़ों पर। चौबीस सौ तिहत्तर चीज़ों पर जो है चर्चा विचारणा किया गया। ठीक है, ये याद रहेगा भी आपको। ठीक है, चौबीस सौ तिहत्तर जितनी चीज़ों में चर्चा विचारणा हुई, जरूरी लगा उन्हें, योग्य लगा तो संशोधन किया गया, अन्यथा संशोधन करना उन्होंने जरूरी नहीं समझा भी। ठीक है, तो इस तरीके से ये कामकाज आगे बढ़ा और आखिरकार वह तारीख आई 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को क्या हुआ? तो संविधान सभा के द्वारा ये घोषित कर दिया गया कि संविधान जो है वो बन करके तैयार हो गया है। संविधान जो है बन करके तैयार हो गया है। कब घोषित किया उन्होंने? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। और इसी तारीख को जितने भी सदस्य संविधान सभा के प्रस्तुत थे, हमने कहा कि संविधान सभा के कुल सदस्य कितने थे? शुरुआत में कितने थे? तीन सौ तीन सौ उन्यासी, तीन सौ नवासी, लेकिन तीन सौ नवासी नहीं बचे थे, अभी कितने रह गए थे? दो सौ निन्यानवे। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास के दिन दो सौ निन्यानवे में से दो सौ चौरासी सदस्य ही वहाँ पर उपस्थित थे। उन सभी ने संविधान पर हस्ताक्षर किया और उसे स्वीकृति जो है प्रदान की। इसीलिए 26 नवंबर के दिन को ही हम संविधान दिवस के तौर पर जानते हैं। इसीलिए हर साल आपने सुना होगा कि 26 नवंबर का जो दिन आता है उस दिन हम संविधान दिवस मनाते हैं, Constitution डे, संविधान दिवस। आखिर ये है क्या? तो अपने को यूँ समझना है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान बनकर के तैयार हुआ और इसके निर्माण की प्रक्रिया कब शुरू हुई थी? हमने कहा था 9 दिसंबर 1946 को, और समापन कब हो रहा है? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। तो ये पूरा का पूरा कामकाज होने में कितना समय लगा? तो पूरी प्रक्रिया होने में दो वर्ष ग्यारह महीने और 18 दिन का वक्त लगा। दो वर्ष ग्यारह महीने और 18 दिन का वक्त लगा। इस पूरे समयकाल के दरमियान कितने सत्र का आयोजन हुआ? तो 11 सत्र का आयोजन किया गया और इन 11 सत्र और इन तमाम प्रक्रियाओं के दरमियान संविधान सभा के द्वारा विश्व के लगभग लगभग साठ जितने देशों का जो है संविधान अवलोकित किया गया। उसमें जो प्रमुख बातें थी उसको भारतीय संविधान में उन्होंने जगह भी दी और कुछ बातें जो भारतीय संविधान में हैं वे स्वायत्त तौर पर संविधान सभा के सदस्यों के द्वारा सोची गई हैं। उन्होंने अपनी दीर्घ दृष्टि से और सब देश के प्रति समर्पण की भावना के आधार पर उन चीज़ों को संविधान के लिए सही माना है। इस पूरे के पूरे संविधान निर्माण में तकरीबन चौंसठ लाख रुपए का खर्च हुआ। ये आज की बात नहीं कर रहे हैं हम, उस ज़माने में भी कितने का खर्च हो गया भाई? लगभग लगभग चौंसठ लाख रुपए का जो है इसमें खर्च हुआ और ये प्रक्रिया इस तरीके से पूरी हुई। आने वाले सेशन में हम चर्चा करेंगे भारतीय संविधान के प्रमुख लक्षण के बारे में और भारतीय संविधान जो है उसमें कौन-कौन सी व्यवस्थाएं हैं, उस पर क्या उसकी विशेषताएं हैं, उसके बारे में भी हम अध्ययन करेंगे। जय हिंद।